हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Mukesh Kumar Sharma और आप देख रहे हैं MTK mukesh टेक्नोलॉजी। आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ आप लोग Copyright Claim कैसे हटा सकते हैं। अगर आप किसी भी वीडियो से रेवेन्यू जनरेट नहीं कर पा रहे, आपका चैनल मोनेटाइज है, आप अगर किसी भी वीडियो पे Copyright Claim है और क्योंकि आपको पता है कि अगर Copyright Claim होगा तो आप उस वीडियो को मोनेटाइज नहीं कर पाएंगे, तो उसको हटाने के बाद से आप उस वीडियो को मोनेटाइज करके उससे पैसे कमा सकते हैं। ये हंड्रेड परसेंट वर्किंग ट्रिक है। चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो पहले मैं तो अभी यहाँ अपने लैपटॉप का यूज करने वाला हूँ, लेकिन आप इसको फ़ोन से भी कर सकते हैं। सेम प्रोसेस होगा, आपको बस अपने फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र ओपन करना और उसको डेस्कटॉप मोड में ओपन करके अपने आईडी को लॉगिन कर लेना और प्रोसेस सेम होगा क्योंकि इंटरफेस भी सेम ही आएगा उसमें। तो चलिए आपको दिखाते हैं। देखिए ये मेरे चैनल का डैशबोर्ड हो गया है, ठीक है। यहाँ पे ये सारे <coughs> मेरे वीडियोज है। तो ये जो राइट साइड में मेरा प्रोफाइल फ़ोटो दिख रहा है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा यूट्यूब स्टूडियो का। जब ये यूट्यूब स्टूडियो के ऊपर हम क्लिक करेंगे तो हमारे पास एक नया पेज ओपन होगा जो हमारा चैनल का डैशबोर्ड है, ठीक है। यहाँ पे जो राइट साइड में आप कंटेंट का ऑप्शन देख रहे हैं, राइट साइड में पहले तो उसके ऊपर क्लिक करना है और जैसे ही कंटेंट पे जाएंगे, आपने जितने वीडियोज पोस्ट किए होंगे उस पर कितने Copyright strike है उसको रिव्यू कर सकते हैं आप। लेकिन मैं यहाँ copyright strike की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं Copyright Claim की बात करने वाला हूँ। तो हम चलते हैं Copyright Claim के ऊपर। तो ये जो Copyright Claim लिखा हुआ है इसके ऊपर सी डिटेल्स है, इस पर क्लिक करेंगे तो हमारे पास एक नया पेज ओपन होगा। उस पेज के ऊपर मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए ये यहाँ पे लिखा हुआ है the content ID claim on your you video does not affect your channel, this is not a copyright strike. इसका मतलब है कि ये जो बस जो कंटेंट आईडी क्लेम आपके चैनल के ऊपर आया, इससे आपके चैनल, ये copyright strike नहीं है, इससे आपके चैनल को कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला। आपको ऐसा लग रहा है इससे आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होगा, तो ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। आगे लिखा हुआ है content identification in this video is listed below. जो भी मतलब आपका कंटेंट आईडी क्लेम आया हुआ है उसकी लिस्ट नीचे दी गई है। देखिए ये सॉन्ग का नाम है एक दो तीन चार, फ्रॉम तेजाब मूवी का है, अलका याग्निक ने गाया है। Content ID found during zero zero to पंद्रह सेकेंड। इसके ऊपर जब मैं क्लिक करूंगा तो यहाँ देखिए लिखा रहा है प्ले सेगमेंट, यहाँ से ये सॉन्ग प्ले हो जाएगा। मैं यहाँ प्ले करके नहीं दिखा सकता आपको क्योंकि ये कॉपीराइटेड सॉन्ग है, तो मेरे इस वीडियो में भी कॉपीराइट आ जा, आ सकता है। देखिए अब इसके बाद जहाँ ये नो इम्पैक्ट लिखा हुआ है, इसका मतलब है आपके चैनल पर कोई इम्पैक्ट नहीं है, बट इसके ऊपर और भी डिटेल्स है, जैसे copyright owners T Series music on behalf of T Series, T Series के बिहाफ पे हमें क्लेम मिला हुआ है, ठीक है।
क्योंकि ये जो सॉन्ग है इसका कंटेंट आईडी, हर हर सॉन्ग का एक कंटेंट आईडी होता है, वो टी सीरीज ने ले रखा है। If you become a member of the YouTube partner program this claim may affect your ability to monetize the video. यहाँ ध्यान से देखने वाली बात है, अगर आप कभी भी यूट्यूब को मोनिटाइज करते हैं, मतलब Y P P YouTube partner program से जब भी आप मतलब लिंक करते हैं अपने एडसेंस अकाउंट को पैसे कमाने के लिए, तो आप इस वीडियो को मोनिटाइज नहीं कर सकते हैं। क्यों? यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है कि आप इस वीडियो को मोनेटाइज नहीं कर सकते, ना कि चैनल को। चैनल पे आपका कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, बट इस वीडियो से आप मोनेटाइज करके पैसा नहीं कमा सकते। ये सारा का सारा रेवेन्यू उस कंपनी को जाएगा जिसका ये सॉन्ग है, ठीक है। इतना समझ गए आप? तो अगर आप चाहते हैं कि आपको इसको पैसा नहीं बनाने तो छोड़ सकते हैं ऐसी, अगर आपको फिर भी हटाना है तो चलिए आगे के प्रोसेस में चलते हैं। तो ये जो दिखा रहा हूँ ना, ये एक शॉर्ट वीडियो है मेरा। तो शॉर्ट वीडियो पे कुछ ऑप्शंस काम नहीं करता, बट लॉन्ग वीडियो पे काम करते हैं, वो मैं आपको दिखा दूंगा। देखिए ये साइड में जो थ्री डॉट लिखा हुआ है, थ्री डॉट है, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए कुछ ऑप्शंस ओपन होके आ रहे हैं। पहला ऑप्शन है ट्रिम आउट सेगमेंट। अगर ये तो ये तीनों ऑप्शंस काम नहीं कर रहे क्योंकि ये शॉर्ट वीडियो, शॉर्ट वीडियो पे अप्लाई नहीं होता। अगर लॉन्ग वीडियो है तो इसका मतलब मैं समझा देता हूँ, या तीनों ऑप्शंस आपको मिलेंगे। Trim out segment, trim out segment का मतलब है कि जो भी वीडियो है ना, और जहाँ से जहाँ तक ये सॉन्ग है, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है जीरो सेकंड से पंद्रह सेकंड तक, तो उतने दूर का ये पार्ट पूरा फुल मतलब कट कर देगा, वीडियो और ऑडियो दोनों, रिमेंबर, ठीक है। सेकंड ऑप्शन है रिप्लेस द सॉन्ग. आप उस सॉन्ग को बदल सकते हैं। जैसे इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे ना, आपको यूट्यूब खुद ही सजेस्ट कर देगा, मतलब बहुत सारे सॉन्ग है जो नॉन कॉपीराइट है, उससे आप बदल सकते हैं अगर आपको लगता है बदलने की ज़रूरत है तो। तीसरा है म्यूट सॉन्ग। अपने कपिल शर्मा के शो में जो यूट्यूब पे आता है, काफ़ी टाइम देखा होगा कि बहुत सारे ऐसे सॉन्ग होते हैं जिसको वो लोग म्यूट कर देते हैं, बस क्योंकि वहाँ से उनको रेवेन्यू शेयर नहीं करना होता, इसलिए वो लोग म्यूट कर देते हैं उसको। तो आप ये ऑप्शन भी चूज़ कर सकते हैं। तो जितना आपका सॉन्ग होगा या म्यूजिक होगा वो म्यूट हो जाएगा और आपका वीडियो मोनेटाइज हो जाएगा, आप उससे पैसे कमा सकते हैं। अब आगे बात आती है, नीचे लिखा है do you do you have right to this content, क्या आपके पास इस कंटेंट का राइट्स है, तो आप डिस्प्यूट कर सकते हैं। डिस्प्यूट का मतलब होता है विवाद या झगड़ा, आप उसको सुलझाने के लिए यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। तो चलिए आपको यहाँ तक तो समझ आ ही गया है, लेकिन आगे प्रोसेस क्या होता है वो भी समझना जरूरी है। तो हम इसके ऊपर भी क्लिक करते हैं। आप डिस्प्यूट पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपके पास एक नया पेज ओपन होगा, ठीक है। इस पेज में सबसे पहले तो लिखा है डिस्प्यूट क्लेम एक दो तीन चार फ्रॉम तेजाब, जो ये सॉन्ग है इसके अगेंस्ट हम डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, मतलब केस फाइल कर रहे हैं एक तरह से कि ये मेरा मतलब कॉपीराइट जो क्लेम आया ये गलत है। नीचे लिखा हुआ है remember that that remember that the following are not valid reason to dispute a content ID claim. नीचे जो भी रीजन दिया हुआ है ये मतलब रीजन कंटेंट आईडी, अगर ये आपका रीजन है कि आप इस रीजन से कर रहे हैं तो आप कंटेंट आईडी क्लेम को डिस्प्यूट नहीं कर सकते हैं, मतलब हटवा नहीं सकते हैं। तो रीजन क्या है? पहला है I own a copy of song और वीडियो। मेरे पास इस सॉन्ग या कॉपी का वीडियो है, मतलब कि अगर आपने कहीं से डीवीडी या सीडी परचेज किया हुआ है, ठीक है, तो आपको इसका मतलब ये नहीं कि वो आपकी प्रॉपर्टी हो गई, आपने वो खरीदा है, आप देख सकते हैं, बट उस वीडियो या उस सॉन्ग को या म्यूजिक को आपके पास कोई हक नहीं बनता कि आप उसको अपने कंटेंट में यूज करें, ठीक है। सेकंड ऑप्शन है I am not making money from my video, मैं इस वीडियो से पैसे नहीं कमा रहा हूँ। भाई तो आप पैसे नहीं कमा रहे तो कंटेंट आईडी क्लेम रहने दीजिए ना, प्रॉब्लम क्या है? इनके कहने का मतलब है आप पैसे कमाए या ना कमाए, अगर आप पैसे नहीं भी कमा रहे हैं फिर भी आपको कोई अधिकार नहीं है कि आप किसी भी इंसान का बनाया हुआ कोई भी चीज़ यूज करें, ठीक है। थर्ड ऑप्शन है I gave credit to the copyright owner. आपके पास होता है ना कि अरे मैं तो मैंने तो क्रेडिट दिया है। बहुत सारे लोग होते हैं कि किसी का भी कुछ यूज कर लेते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिख देते हैं कि credit goes to this man, ठीक है। तो ये भी वर्किंग नहीं है। आप किसी को क्रेडिट दे के आप उसका मटेरियल यूज नहीं कर सकते हैं, आपके पास हक नहीं है। हाँ, अगर आपको यूज करना तो आपको उनसे परमिशन लेना पड़ेगा, परमिशन मिलने के बाद आप यूज कर सकते हैं। विथआउट परमिशन आप किसी के भी कंटेंट को यूज नहीं कर सकते हैं। चलिए, अगर इसमें से भी कोई रीजन नहीं है आपका, आपके पास लगता है कि नहीं मैंने परमिशन लिया था फिर भी मेरे पास ऐसा हो रहा है, या, या कोई गवर्नमेंट है जैसे प्रॉपर्टी है, उस तरह से अगर आपका कोई और रीजन है तो उसके आगे जा सकते हैं आप। देखिए, आगे जाने के लिए आपको सिंपल सा नीचे आपको एक ऑप्शन मिलता है, बॉक्स है जिसको टिक करना होता है, my dispute isn't based on any of the reason above, I would still like to dispute this content ID. जो मेरा रीजन है, जो मेरा विवाद है, वो ऊपर दिए हुए किसी भी रीजन से मैच नहीं करता, तो मैं इसको हटाने के लिए प्रोसेस आगे करना चाहता हूँ, ठीक है। इसको टिक करने का मतलब है कि आप एग्री करते हैं कि ऊपर दिए गए किसी भी रीजन से आपका रीजन मैच नहीं होता है, तो हम इसके ऊपर टिक करके कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे, ठीक है।
आप जैसे ही कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे आपके पास एक नया पेज ओपन होकर आएगा। क्योंकि देखिए अभी पहले तो आप एलिजिबिलिटी पे थे, अभी रीजन पे आ गए। अब आपको रीजन देना होगा, क्या रीजन है कि ये कंटेंट आईडी जो आया है वो गलत है, कंटेंट आईडी क्लेम जो आया है वो गलत है। तो यहाँ पे कुछ ऑप्शंस दिए हुए हैं। Original content, the content claim in my video is my original content and I own all rights to it. ये जो कंटेंट मैंने यूज किया है ये मेरा अपना खुद का बनाया हुआ कंटेंट है और इसके सारे राइट्स मेरे पास है, ठीक है। इसका मतलब है कि आप ये सिलेक्ट करते हैं तो आप दावा करते हैं कि जो भी आप ये मूवी, ये सॉन्ग है ये या म्यूजिक है, ये आपने बनाया है। सेकेंड ऑप्शन है licence, I have permission और a licence to use the content claim in my video. Second है आपके पास लाइसेंस है, आपने लाइसेंस लिया हुआ है कि हाँ इस सॉन्ग को मैंने मतलब परचेज कर लिया है या लाइसेंस है मेरे पास, मैं इसको यूज कर सकता हूँ, तो आप ये सेकेंड वाला यूज कर सकते हैं। थर्ड है copyright expression such as fair use. ठीक है, फेयर यूज क्लियर तो नहीं है, बट क्या होता है कि फेयर यूज में आप नहीं डाले हैं और गलती से अगर आपके अंदर वो सॉन्ग आ गया, जैसे कि आप ब्लॉग बना रहे हैं हेलो गाइज करके और पीछे बैकग्राउंड में कहीं म्यूजिक चल रहा है, दो चार सेकंड के लिए कोई म्यूजिक आ गया और उसको कंटेंट आईडी मैच करने से कंटेंट आईडी मतलब क्लेम आ गया है, तो आप उस सिचुएशन में इस ऑप्शन को चूज कर सकते हैं। लास्ट है public domain, the content claim in my video is in the public domain and is not longer protected by copyright. मतलब ना आप यहाँ पे ये आप बोल रहे हैं, आपका रीजन है कि ये जो सॉन्ग है ये पब्लिक डोमेन में आता है, लाइक जनगण मन हो गया, ठीक है, वंदे मातरम हो गया, ये पब्लिक है या किसी गवर्नमेंट एजेंसी द्वारा बनाया गया है, ये मतलब किसी के भी कॉपीराइट प्रोटेक्टेड के अंदर में नहीं है, तो आप यूज किए हैं। अगर ये रीजन है तो आप इसको सिलेक्ट करके कंटिन्यू कर सकते हैं। तो चलिए ऊपर वाले तीन तो समझ गए हैं, उसमें कुछ रहता नहीं है, और लेकिन पब्लिक डोमेन वाले में कुछ एक्स्ट्रा फैसिलिटीज होती है, तो हम इसको क्लिक करके कंटिन्यू करते हैं। तो इसको टिक करके कंटिन्यू करते हैं। देखिए जब आप कंटिन्यू करेंगे तो आप एक स्टेप आगे चले जाएंगे। अब आ गया रिक्वायरमेंट्स, मतलब क्या-क्या रिक्वायरमेंट होगी, नीचे लिखा हुआ है the public domain, what is it. Public domain क्या है, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि किसी भी गवर्नमेंट एजेंसी द्वारा या जैसे जनगण मन हुआ, इस टाइप के सॉन्ग जिसके पर, जिसके ऊपर किसी का भी कोई अधिकार नहीं है, उसको हम पब्लिक डोमेन में देखते हैं। दूसरा है when was the song recorded. अगर आपको लगता है कि ये सॉन्ग जो Copyright Claim आया है ये बहुत पहले का रिकॉर्ड किया हुआ है, बहुत पहले पुराना सॉन्ग है और इसीलिए ये पब्लिक डोमेन में आता है, तो ऐसा नहीं है। कितना भी पुराना सॉन्ग हो किसी ना किसी के पास उसका अधिकार होता ही है, ठीक।
तो वो भी है। तीसरा है अदर पब्लिक डोमेन एक्सप्रेशन, जैसे कि कुछ आपको वही मैंने रीजन जो बताया कि आपको लगता है कि किसी गवर्नमेंट एजेंसी द्वारा बनाया गया है, बहुत सारे नहीं होता है सॉन्ग या कुछ ऐसा, उस तरीके से आप ले सकते हैं कि आपको लगता है कि हाँ ये इसका अधिकार किसी के पास नहीं है, गवर्नमेंट का है, तो आप यूज कर रहे हैं। तो अब हम आगे चलते हैं। अगर ये सब समझ गए, ये समझाने के लिए है कि अगर ये सब रीजन नहीं है, आप पब्लिक, जैसे कि आप पब्लिक डोमेन का यूज कर रहे हैं तो आपको ये सब समझना होगा। अगर ये भी मैच नहीं करता, आपको लगता नहीं मेरे पास इसका अधिकार है या पब्लिक डोमेन में ही है, आपको पूरा भरोसा है कि हाँ ये गवर्नमेंट एजेंसी द्वारा ही बनाया गया है, तो आप इसको आगे लेके जा सकते हैं एक स्टेप। तो चलिए हम इसको, इसको तो यहाँ पे देखिए टिक करना होगा आपको। नीचे लिखा हुआ है बॉक्स के बगल में, the content claim in my video in the public domain और is not protected by copyright for any reason. मतलब कि ये जो कंटेंट मैंने डाला है ये पब्लिक डोमेन में ही है और इसका कॉपीराइट किसी भी पर्सन के पास नहीं है। अगर आप ये कंफर्म है तो यहाँ पे बॉक्स पे टिक करके कंटिन्यू कर सकते हैं। जैसे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे आपके पास एक ऑप्शन और ओपन होगा जो कि लास्ट है। एक लास्ट ऑप्शन पे आप चले जाएंगे रीजनल, ठीक है। यहाँ पे कुछ चीज़ें, यहाँ पे बॉक्स में आपको कुछ लिखना होगा। जैसे कि मैं यहाँ लिख देता हूँ, मेरे को हटवाना नहीं है, टेस्ट चैनल है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ सब्सक्राइब, बेटर होगा ना, subscribe my channel, subscribe my channel. अब यहाँ पे कुछ और ऑप्शंस है, लिखा हुआ है please review the statement below and check the boxes to agree. नीचे वाले कुछ स्टेटमेंट है, आप उसको अगर एक्सेप्ट करते हैं तो उस पर टिक लगा दीजिए। पहला है, मेरे वीडियो में किसी भी कॉपीराइट मटेरियल को यूज नहीं किया गया है, ठीक है, इसका मतलब ये है अगर नहीं किए हैं आप तो उसको टिक कर दिए। सेकंड है, I understand that the claimant will be able to review my video and my dispute resolve, कि मैं, मैं समझ गया हूँ कि मैं जो भी अप्लाई कर रहा हूँ ये मतलब मेरे हिसाब से सही है। लास्ट वाला है, understand that filing fraud and dispute may result in terminate of my YouTube account. मैं समझ रहा हूँ अगर मैं गलत तरीके से इसको हटाने के लिए अपील करता हूँ तो मेरा चैनल भी डिलीट हो सकता है। तो यहाँ ये इसको अगर आप एक्सेप्ट करते हैं तो ठीक कर सकते हैं। लेकिन एक बात है, अगर आपने सच में यूज किया है और वेरीफाई होता है तो मे बी आपका चैनल डिलीट हो सकता है बिना कोई तीन Copyright strike आए। तो बहुत इंपॉर्टेंट है इस टॉपिक को। तो अगर आप देखिए क्लेम रहने से कोई प्रॉब्लम नहीं होता है, ठीक है, ये बात याद रखिए। लेकिन आप अगर उसके अगेंस्ट एक्शन ले रहे हैं तो आपके पास पूरे प्रूफ होने चाहिए।
यहाँ नीचे आपको सिग्नेचर का एक ऑप्शन मिलता है, ठीक है। अगर आप ये तीनों बॉक्स टिक कर लेते हैं तो सिग्नेचर पे आप क्लिक करके सिग्नेचर पे आप कर सकते हैं अप्लाई। तो चलिए हम तीनों को टिक कर देते हैं। वैसे ये चैनल टेस्टिंग चैनल है तो हम आगे कर सकते हैं, ऐसा ऐसा कोई इशू नहीं आएगा। तो इसको भी टिक करने के बाद यहाँ सिग्नेचर में हम सॉरी लिख देते हैं, क्योंकि ये जो हम कर रहे हैं ये, क्योंकि इससे एक मेल जाएगा यू है जो भी टी सीरीज को है, तो सॉरी बोलना जरूरी है। तो सिग्नेचर में हम सॉरी लिख देते हैं और सबमिट पे क्लिक करते हैं। अब देखिए सबमिट पे क्लिक करने के बाद पे लिखा हुआ आया है डिस्प्यूट सबमिटेड, जो आपका विवाद था वो मतलब सबमिट कर दिया गया है। Dispute will be send to the claimant for review, इस मतलब विवाद या झगड़ा जो भी है इसको सेंड कर दिया गया है रिव्यू करने के लिए। नीचे लिखा है YouTube do not review content ID dispute, YouTube इसको रिव्यू नहीं करेगा, ठीक है। The content now has been thirty days to review your dispute, तीस दिन लगेंगे डिस्प्यूट मतलब इसको रिव्यू करने में। If they do not respond within thirty days the claim will release automatically. अगर तीस दिन में जिसके पास सेंड किया गया यानी टी सीरीज अगर रिस्पॉन्स नहीं देता है तीस दिनों में, तो आपके इस वीडियो को इस वीडियो से क्लेम ऑटोमेटिक हट जाएगा, ठीक है। नीचे लिखा हुआ है we will send you an email to let you know the outcome, क्या वहां से रिप्लाई आता है ये लोग आपको मेल करके बता देंगे, ठीक है। तो इसको हम करते हैं क्लोज। आई होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। लेकिन हाँ, अभी देखिए यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है dispute under review, dispute expire in thirty days, तीस दिनों के बाद ये एक्सपायर होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूले। अगर आप बेल आइकन नहीं दबाते तो आपको नेक्स्ट अपडेट नहीं मिलेगा। बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट।